Hi everyone, falling into your smile, आपकी मुस्कुराहट पर फिदा है हम, एपिसोड 14। तो गाइस आज का एपिसोड बहुत ही मज़े का है, लेकिन उससे पहले अच्छे लोगों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, विटामिन सब्सक्राइबर की बड़ी कमी है। ओके, तो आते हैं एपिसोड की तरफ। हमने देखा था कि स्माइलिंग ने जो है वो आता ही से मुकाबले की हामी भर ली थी। अब उसका मैच है और वो सुबह सुबह काफ़ी एक्सरसाइज कर रही है और ख़ुद को वार्म अप कर रही है। सभी उसको देख रहे हैं हैरत से और काफ़ी हद तक सब लोग उसके लिए परेशान भी हैं, क्योंकि अब क्योंकि नेशनल लीग चल रही है तो सबको फिक्र है कहीं वो फिर से परेशान ना हो जाए। बट चैंग भी वहीं पर होता है। सब कहते हैं कि हम जानते हैं तुम काफ़ी मेहनत कर रही हो और उसे काफ़ी बकअप करते हैं कि जम के लड़ो, तुम ज़रूर अच्छा करोगी, हमें पूरा यकीन है। कि जो है कहते हैं आप सब खुद परेशान हैं और उसको हौसला दे रहे हैं। यायो कहती है कि मैं बिल्कुल भी नर्वस नहीं हूँ, जिस पर फैटी कहता है कि तुम्हें लू से कुछ सीखना चाहिए, वो इतना काम रहता है हर सिचुएशन में और अपने टीममेट्स को भी कूल रखता है। देन चैंग कहता है कि गेम जो है वो स्टार्ट होने वाली है, जिस पर सभी लोग जो हैं फटाफट से अपनी सीट्स संभाल लेते हैं और स्माइलिंग जो है वो भी अपनी सीट पर बैठ जाती है, बट वो इतनी नर्वस होती है उसे अपना कर्सर ही नज़र नहीं आ रहा होता है और वो शोर मचाती है कि मेरा कर्सर कहाँ गया, जिस पर चैंग उसे देखता है कि वो इतनी नर्वस है और वो उसका हाथ धीरे से पकड़ता है और उसको हौसला देता है, उसको तसल्ली देता है कि सब ठीक है, परेशान मत हो, तुम्हारे हाथ इतने ठंडे क्यों हैं? और वो कहती है मैंने ठंडे पानी से धोए हैं। बट चैंग समझ जाता है और कहता है इतना परेशान मत हो, अगर तुम जीत भी ना सकी तो क्या हुआ, मैं तुम्हारे लिए ज़रूर जीत लेकर आऊँगा, मैं तुम्हें जितवा दूंगा। और यायो जो है वो कहती है कि क्या आप मुझे हौसला देने की कोशिश कर रही हैं, जिस पर वो कहता है अपनी आंखें बंद करो, गहरी सांस लो और ये सोचो कि कुछ नहीं होगा, हार भी गए तो क्या हुआ और मैं तुम्हें ज़रूर जितवाऊंगा। जिस पर फैटी जो है वो कहते हैं ये मैं क्या सुन रहा हूँ, चैंग के मुंह से ऐसी बातें। सब लोग उनको काफ़ी छेड़ते हैं और कहते हैं कि भाई हमारी ज़िंदगी का मकसद तो पूरा हो गया, हमने आज चैंग के मुंह से इस किस्म की बातें सुन ली हैं, जो कि बहुत ही हमारे लिए सरप्राइजिंग है। और देन हम देखते हैं कि सब लोग जो हैं गेम की तरफ मुतवज्जा हो रहे होते हैं क्योंकि टाइम करीब आ जाता है। इनकी ये नोक-झोंक और शरारत तो चलती ही रहती है। चैंग उनको फाइनल कमांड देता है और गेम जो है वो स्टार्ट हो जाती है। सभी लोग जो है अपने हेडफोन्स लगा लेते हैं, इसका मतलब है कि गेम जो है बिल्कुल स्टार्ट है। और चैंग जो है वो स्टार्ट पे ही उनको इंस्ट्रक्शंस देता है। यायो जो है वो तमामों में नहीं सिलेक्ट करती है, वो कहती है कि मैं इससे ऐसे ही लड़ूंगी। देन हम देखते हैं कि गेम के शुरू से ही यायो काफ़ी थोड़ी सी नर्वस होती है और जहाँ भी वो आताई को देखती है वहाँ से भाग जाती है। चैंग ये सब कुछ नोटिस कर रहा होता है और वो सबको कमांड्स दे रहा होता है और उसे कहता है कि तुम मुझसे इतना क्यों डर रही हो, उसके डर से तुम ठीक तरह से सामने भी नहीं आ रही हो, क्या तुम ऑफलाइन प्लेयर हो, तुम एक प्रोफेशनल प्लेयर हो, अच्छे से खेलो।
देन हम देखते हैं कि उसकी टीम के यायो की टीम के सभी मेंबर जो हैं, के फैटी लाओ माओ इवन चैंग भी, सब लोग जो हैं उसे काफ़ी सपोर्ट कर रहे होते हैं और चैंग उसे कहते हैं, तुम रिपोर्टर से भी ज़्यादा तेज़ भाग रही हो, इस तरह मत भागो, इसका सामना करो। सब लोग काफ़ी टेंशन में होते हैं और चैंग कहता है, अगर इसने तुम्हें मार भी दिया तो मैं ज़रूर तुम्हारा बदला लूँगा, तुम टेंशन मत लो। फैटी उसे काफ़ी सपोर्ट करता है लेकिन यायो जो है वो क्योंकि थोड़ी सी परेशान भी होती है, ठीक से अपनी पावर नहीं दिखा पाती है। देन हम देखते हैं कि यायो की इन्हीं मिस्टेक्स की वजह से उसे काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है और वो छुप जाती है, जिस पर चैंग जो है उस पर थोड़ा सा गुस्सा करता है कि छुपने से कुछ नहीं होगा, बाहर निकल कर इसका सामना करो। और उसे कहता है, तुम किससे डरती हो? मैं यहाँ पर अभी तक मौजूद हूँ। और देन वो कमांड देता है लामा को कि इसको सपोर्ट करो यहाँ पर आकर मीन्स इसको हेल्पिंग हैंड प्रोवाइड करो। और उसे कहता है कि जब भी तुम तमामा नुमी को देखो, तुम्हें भागने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तुम इसका सामना करो। और चैंग जो है उसके लिए सारी जो है गेम में उसके लिए रास्ते आसान करता जाता है। सभी मेंबर्स जो हैं वो याओ याओ के लिए काफ़ी परेशान होते हैं और उसकी जहाँ तक हो सके हेल्प भी करते हैं। वो खुद भी काफ़ी कोशिश कर रही होती है। स्कोर्स में देखें तो ऑब्वियसली वो आते ही जो है वो याओ याओ से आगे होता है और उसके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो उसे पूरी तरह से ख़त्म कर दे। बट चैंग उसे कहता है, इसका सामने से मुकाबला करो और हमें दिखा दो कि कौन बेस्ट है। चैंग के इस फैसले पर सब एकदम से परेशान होते हैं, बट यायो उसकी कमांड को एक्सेप्ट कर लेती है और आते का मुकाबला करने के लिए अकेली आगे बढ़ती है। हम देखते हैं कि इसमें यायो को काफ़ी प्रॉब्लम होती है। आते ही एक स्ट्रॉन्ग प्लेयर है और वो उसे काफ़ी टफ टाइम दे रहा होता है। चैंग उसे कहते हैं, अगर तुम हार भी गई तो कुछ नहीं होगा। फैटी भी, क्योंकि उसे बहुत बुरी तरह से आते ने क्रश किया होता है और सब लोग उसको हौसला दे रहे होते हैं। यायो बिल्कुल भी हारना नहीं चाहती है और वो अपने नोट्स को सबको याद करती है, अपने सब एफर्ट को याद करती है, उसने जो कुछ किया। देन वो हिम्मत करती है और आता से दोबारा से मुकाबला करती है, अपनी हारी हुई गेम को दोबारा जीतने की कोशिश करती है और गेम का पासा पलट देती है। और हम देखते हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त गेम दिखाते हुए यायो जो है इस गेम को जीत जाती है। आखिरकार वो अपने डर पर जीत हासिल कर लेती है, वो आतई को हरा लेती है। ये उसके लिए काफ़ी कंफर्टिंग और बहुत ही स्पेशल मोमेंट होता है जिसकी वजह से उसकी आंखों में आंसू भी आ जाते हैं। उसकी टीम उसके लिए काफ़ी खुश होती है और उसको काफ़ी चीयर अप करते हैं। चैंग भी उसके लिए हैप्पी होता है और उसके उसको कंसर्न फेस के साथ देखता है, जबकि वो अभी तक कंप्यूटर स्क्रीन को देख रही होती है, उसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा होता है और अपना हाथ भी वो बटन से नहीं हटाती है। इसी बात में होती है कि उसने फाइनली अपने डर को ओवरकम कर लिया है। उसके सभी टीम मेंबर्स जो हैं उसके पास आ जाते हैं और उसकी तारीफ़ करते हैं कि उसने बहुत अच्छा प्ले किया। चैंग जो है वो भी उसको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देता है कि तुमने बहुत अच्छी एफर्ट दिखाई है और हम सब खुश हैं। यायो जो है इस पर रोने लगती है और चैंग उसे बताता है कि तुमने बहुत अच्छा प्ले किया, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फाइनली अब तुम एक ज़बरदस्त प्लेयर बन गई हो, तुम्हारे स्किल्स जो हैं पॉलिश्ड हो गए हैं। और सब लोग आपस में मजाक भी कर रहे होते हैं इसी बात पर। लू जो है कहता है मेरे साथ सब इतने काइंड नहीं रहे हैं और सब कहते हैं तुम्हारे साथ काइंड होने की किसी को ज़रूरत भी नहीं है। बट हम देखते हैं कि यायो सबको थैंक्स कहती है कि आप सबके बगैर मैं ये कभी नहीं कर सकती थी और आप सबका सपोर्ट, आप सब मेरे साथ बहुत ही काइंड रहे हैं। और उसके बाद हम देखते हैं कि यायो कहती है कि मैं और मेहनत करूँगी और मैं उसे नेक्स्ट राउंड में भी हराऊंगी। और चैंग कहता है तुम काफ़ी प्राउड हो रही हो बट ये एक्सेप्टेबल है। चैंग की ये बात सुनकर सब लोग काफ़ी हैरान होते हैं और उसको छेड़ते भी हैं कि भाई बर्फ़ पिघलने लग गई है यहाँ पर। फैटी कहते हैं क्योंकि आज हमने बहुत अच्छा काम किया है तो इसके लिए हमें इनाम मिलना चाहिए, तो आज हम पार्टी करेंगे और अच्छा डिनर करेंगे और इसका क्लब पे करेगा, यानी कि रूई को पेमेंट करनी होगी। सब वहाँ से जा रहे होते हैं और याया मुड़कर अपने कंप्यूटर को देखती है, अपनी उन सब एफर्ट्स को याद करती है जो उसने इस गेम को जीतने के लिए लगाई थी, आता से जीतने के लिए लगाई थी, अपने आंसू, अपनी कोशिश, अपनी हार, हर चीज़ को वो याद करती है कि उसने किस कदर ज़्यादा मेहनत की थी सिर्फ इस इस एक मोमेंट के लिए। उसके फर्स्ट मैच से लेकर अब तक की सारी जर्नी उसकी आंखों के सामने आ जाती है और वो काफ़ी खुश होती है। ये मोमेंट्स उसके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। देन हम देखते हैं कि ये लोग जो हैं वहाँ से चले जाते हैं और बस में बैठ जाते हैं। इन लोग को आज गुड डिनर करना होता है, पार्टी करनी होती है और सब बस में अपनी अपनी मस्ती में होते हैं। यायो जो है इंटरनेट स्क्रॉल कर रही होती है और उसके सामने चैंग का वही इंटरव्यू आ जाता है जिसकी वजह से वो नाराज़ होकर जाती है और वो देखती है पूरा इंटरव्यू जिसमें एक्चुअली में चैंग ने उसकी काफ़ी तारीफ़ की होती है, जिसके बारे में याओ को पहले पता नहीं होता है। ये देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है और वो कहती है कि भाई इसने तो मेरे सामने ही मेरी बुराई की थी बट एक्चुअली में इसने मेरी तारीफ़ ही की थी, ये कितना अच्छा आदमी है। उसे ये देखकर काफ़ी हैरत और खुशी होती है कि चैंग एक्चुअली स्माइल कर रहा होता है और अपनी ये खुशी दूसरों को दिखाने के लिए वो रूही के पास जाती है और उसे कहती है ये देखो इंटरव्यू। तभी हम देखते हैं कि चैंग जो वहाँ पर सो रहा था इंटरव्यू की आवाज़ सुनकर एकदम से उठता है और उसके हाथ से फ़ोन जो है वो छीन लेता है। आ, अभी वो लोग वीडियो देख ही रहे होते हैं कि चैंग पकड़ लेता है और कहता है ये तो बहुत पुराना इंटरव्यू है, पुरानी बात है, इसे अभी तक लेकर क्यों शोर मचा रही हो। और वो कहती है हम लोग बस वीडियो देख रहे थे। और चैंग कहते हैं मैंने कोई तुम्हारी तारीफ नहीं की, मैंने बस स्क्रिप्ट पढ़ा था। जिसको वो रूही से पूछती है, रूही कहता है बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, ये झूठ बोल रहा है, किसी की क्या हिम्मत जो स्क्रिप्ट में लूसी चैंग को सिखा सके कुछ भी। यायो उसे कहती है कि मेरा मोबाइल वापस कर दो, जबकि वो रूही को घूरने में उस वक्त बिजी होता है और याया के मोबाइल वापस मांगने पर वो एकदम से कह देता है नहीं मैं वापस नहीं करूँगा। यायो उसे दोबारा मांगती है, इनका थोड़ा सा झगड़ा होता है और बस एकदम से रुकती है जिससे यायो जो है गिर जाती है और अब सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि वो लूसी चैंग की गोद में गिर जाती है।
सब लोग बस में मौजूद ये सब देखकर एकदम से शौक हो जाते हैं और देख रहे होते हैं कि आखिर ये कैसी सिचुएशन है। सबके एक्सप्रेशंस उस वक्त प्राइसलेस होते हैं और वो देख रहे होते हैं इनको। और लू जो है वो अपनी शरारतों से बाज नहीं होता, वो फटाफट इनकी पिक्चर बना लेता है। चैंग उसे कहता है, ये तुमने क्या किया? और फैटी भी देख रहा होता है, सब लोग हैरान होकर उनके एक्सप्रेशंस देख रहे होते हैं और चैंग उसे कहता है कि इसको डिलीट कर दो। लेकिन हम देखते हैं कि लू उसे डिलीट नहीं करता है। उसके बाद सब अपने अपने काम में बिज़ी होते हैं। रुई कहता है कि चैंग के हाथ तो बहुत लंबे हो गए हैं और चैंग कहता है एक छोटे जानवर को बचाने के लिए कोई लंबे हाथों की ज़रूरत नहीं होती, बस नेकी की ज़रूरत है। जिस पर याया को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि छोटा जानवर किसको कहा? लू अपने फ़ोन में बिज़ी होता है। यायो उसे कहती है, क्या तुम इसे ऑनलाइन पोस्ट करोगे? जिस पर लू कहता है कि मैं इतना गिरा हुआ नहीं हूँ और चैंग कहता है ये उससे भी ज़्यादा गिरा हुआ है। और वो गिरा हुआ बंदा सच में यही करता है, वो इस पिक्चर को अपनी माँ के भेज देता है और साथ में मसाले भी लगा देता है कि यही वो लड़की है जिसके साथ उसका नाम ज़्यादा फेमस हो रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि सब लोग डिनर के लिए हैं और अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, आपस में मजाक कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। तभी जो है चैंग का वहाँ पर फ़ोन बजता है और उस पर मिसेज लू लिखा होता है। याया को मिसेज लू पढ़कर याद आता है कि उसने चैंग से कहा था कि मिसेज लू कौन होंगी, जो भी चैंग की वाइफ होंगी। और चैंग ने तब उसे कहा था कि यायो ने उसे कहा था कि तुम उसकी सही तरह से हिफाजत करोगे और बाद में भी उसने उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में पूछा था। तो मिसेस लू पढ़कर याओ को यही लगता है कि वो चैंग की गर्लफ्रेंड है और वो कहती है कि तुम्हारी भाभी की कॉल है। और जिसे वो तो समझ आता है और उसे कहते हैं तुम ही क्यों नहीं उठा लेती। देन वो उसे डांट देती है। उसके बाद चैंग वहाँ पर आ जाते हैं और लू से बताते हैं कि तुम्हारा फ़ोन कब से बज रहा था, जिस पर यायो कहती है कि शायद तुम्हारी गर्लफ्रेंड है। चैंग उसे घूर कर देखता है कि ये क्या बात कर रही है और वो कहती है कि मैंने गलती से नाम पढ़ लिया था, मिसेज लू लिखा हुआ था। लेकिन चैंग उसकी बात को इग्नोर कर देता है और उसे शटअप कहता है, कॉल रिसीव करता है। वो उसकी मदर की कॉल होती है और वो कॉल रिसीव होते ही इतना ऊंची ऊंची शाउट करना स्टार्ट कर देती हैं कि फ़ोन से बाहर आवाज़ आ रही होती है और वो इतने हक से चैंग को डांट रही होती हैं, जिस पर याया कंफर्म हो जाती है कि ये ज़रूर इसकी गर्लफ्रेंड ही है। और वो अपनी मदर को कहता है कि अगर आप सारा काम छोड़कर इस तरह करेंगी तो आपकी कंपनी तो ज़रूर दिवालिया हो जाएगी। और याया ये सुनकर यही कहती है कि ये इसकी पक्का गर्लफ्रेंड ही है। उसकी माँ उसे ये पूछ रही थी कि उसने याया को कॉम्प्लीमेंट क्यों किया और वो कहता है कि वो मेरी टीममेट है, मैं उसे क्यों नहीं कर सकता। याया सिचुएशन को ऑकवर्ड समझकर वहाँ से वॉशरूम में चली जाती है और अपना वहाँ पर खुद को काम करती है कि तुम्हें पागल होने की ज़रूरत नहीं है, वो तुम्हारे लिए नहीं है। यहाँ वापस आती है तो देखती है सब वैसे ही हैं और लूसी चैंग जो है वो फ़ोन पर अपने फ़ोन पर बात करने में बिज़ी है। याया वहाँ आती है और सुनती है कि जो भी उससे बात कर रहा है वो शेंजन यानी उसी सिटी में आ रहा है।
और लूसी चैंग उससे थोड़ी बहस कर रहा होता है कि तुम्हें यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मेरी नेशनल लीग स्टार्ट होने वाली है। यायो उसे पूछती है, सब ठीक है? और वो उसे बताता है कि मेरी मदर है, जिसे सुनकर वो थोड़ी सेटिस्फाई हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। भाई उसकी मदर का सुन के वो इतनी ज़्यादा हैप्पी होती है कि आकर सबको कहती है कि अब आप लोग चले जाओ, ये काम मुझे करने दो। फैटी उसे कहते हैं, तुम इतनी खुश हो, क्या तुम्हारी कोई लॉटरी लगी है? जिस पर वो बस स्माइल करती है। नेक्स्ट हम देखते हैं लूसी चैंग आकर टेबल पर बैठ जाता है, लेकिन उसका फ़ोन मुसलसल बज रहा होता है, जिसे वो बार बार काट रहा होता है, कॉल रिसीव नहीं करता। सब लोग उसे देखते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, बट किसी को कुछ कहने की हिम्मत नहीं होती है। और रूई लू को कहते हैं कि लगता है तुमने शेर की गार में हाथ डाल दिया है, तुम्हारी वजह से चैंग की परफॉर्मेंस पर असर पड़ा तो तुम्हारी सैलरी काटूंगा। और वो कहते हैं कि भाई हमारी मदर ठीक कह रही है, मेरा भाई इतना बड़ा हो गया, इसे एक गर्लफ्रेंड की ज़रूर ज़रूरत भी है। लूसी चैंग इससे पर कुछ नहीं कहता, बट मुंह बिगाड़ कर वहाँ पर बैठा रहता है। देन उनकी मदर की कॉल लू के फ़ोन पे आ जाती है और वो चैंग को फ़ोन देता है कि आपकी कॉल है। उसे पता चलता है कि उसकी माँ ने उसके लिए ब्लाइंड डेट का बंदोबस्त किया है और वो उसे कहती है कि बड़ी ज़बरदस्त लड़की है, अच्छी फैमिली से है, रिच है, पढ़ी लिखी है, बाहर से आई है। और वो कहता है कि मेरा गेम है, मेरे पास टाइम नहीं होता है, आप किस तरह की बातें कर रही हैं, मेरे पास इन चीज़ों के लिए टाइम नहीं है। जिस पर वो कहते हैं मुझे ऐसी लड़की चाहिए जो मुझे बिल्कुल डिस्टर्ब ना करे, आ, कुछ भी पोस्ट ना करे, खामोशी से रहे, और क्या ऐसी बंदी है, अगर है तो फिर मुझे कोई एतराज़ नहीं है। देन हम देखते हैं कि लाओमा कहता है कि भाई वो जैसी भी है मुझे कबूल है, मेरी बात चला दो। जिस पर रूई उसको घूर कर देखता है कि चुप रहो, सिचुएशन सीरियस है। बट चैंग अपनी मदर से बात कर रहे हैं, लेकिन याया को ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा। देन हम देखते हैं कि लू जो है वो कहता है कि भाई ठीक है मैं आपके लिए बात करता हूँ, लेकिन हमारी मॉम का मानना बहुत ही मुश्किल काम है। देन वो अपनी मॉम को कॉल करता है और उन्हें मनाने की कोशिश करता है कि आपको ये सब नहीं करना चाहिए, चैंग के लिए एक ब्लाइंड डेट नहीं ढूंढनी चाहिए क्योंकि वो बहुत बिजी है, हमारे नेशनल चैम्पियनशिप चल रही है, हमें इस पर जो है ट्रॉफी जीतनी है, हमें चैम्पियनशिप जीतनी है इस बार, तो आप ना करें। लेकिन हम देखते हैं साथ ही लू जो है उसकी बातें चेंज हो जाती हैं और वो अपनी माँ को कहते हैं आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, चैंग को डेट पर लाजमी जाना चाहिए और मैं ज़रूर आपकी मदद करूँगा उसको मनाने में। यायो उसे घूर कर देखती है, वहीं लूसी चैंग भी उसे घूर कर देखता है, जिस पर वो हाथ जोड़कर कहता है कि भाई मुझे माफ़ कर दें, अगर आप ना चाहते तो मुझे जाना पड़ता और मैं अपनी जवानी बर्बाद नहीं करना चाहता। वो एक अच्छी लड़की है, एक अच्छी फैमिली से आपकी एज की है, हमारा बिजनेस रिलेशनशिप भी काफ़ी अच्छा होगा, आपकी जोड़ी तो यूँ लगता है जैसे जन्नत में बनी हो। जिस पर चैंग जो है उसे गुस्से से घूरता है और वहाँ से चला जाता है।
लू जो है समझ जाता है उससे गड़बड़ हो गई है और वो कहता है कि प्लीज़ मुझ पर गुस्सा मत करना। यायो उसे कहती है कि तुम खाना खाओ, वो ठीक हो जाएगा, उसका गुस्सा ठंडा हो जाएगा। जिस पर वो बताता है कि जब हमारी माँ कुछ ठान लेती हैं तो वो लाजमी करती हैं, उन्हें कोई नहीं मना सकता। लू यही सब बातें बता रहा होता है और कहता है कि वैसे भी ये अच्छा है कि चैंग अब डेट पर जाए उसकी लाइफ में कोई लड़की आएगी तो कम से कम वो एक मेहरबान इंसान तो शायद बन ही जाए अच्छा हो जाएगा। और यायो से कहती है तो फिर तुम क्यों नहीं गए? तुम्हें ही चले जाना चाहिए था। जिस पर वो कहता है कि भाई मेरी गर्लफ्रेंड तो मेरी गेम्स हैं। और मिंग उन्हें कहता है कि बहस करने के बजाय आप लोगों को मैच पर ध्यान देना चाहिए। हमारा नेक्स्ट गेम जो है इजी नहीं है। टीम एफएनसी जो है वो काफ़ी जो है ट्रिकी है और उनके साथ लड़ना भी काफ़ी मुश्किल होगा और वो हमें एक टफ चैलेंज जो है वो लोग दे सकते हैं और आप सबको अपने गोल्स क्लियर करने होंगे। हम देखते हैं कि वो सब जो है अपने नेक्स्ट मैच की बातें करने लगते हैं और टीम एफएनसी के बारे में बात करने लगते हैं कि अगर चैंग टाइम पर ना बचाता तो पिछली बार वो लोग इनको ज़रूर ओवरकम करते। यायो कहती है तो फिर हमें बहुत अच्छे से तैयारी करनी होगी। चैंग जो है वो अभी तक अपनी माँ से बात कर रहा होता है और यायो ये देखकर काफ़ी परेशान होती है कि अब वो ब्लाइंड डेट पर भी जाएगा। नेक्स्ट डे काफ़ी बिजी स्टार्ट होता है। हम देखते हैं कि मिंग जो है वो डे के स्टार्ट से ही उनको जो है गाइड करना स्टार्ट कर देते हैं टीम एफएनसी के बारे में कि किस तरह से करना है, वो किस तरह खेलते हैं, उनकी कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, उनके मेंबर्स कित, कितना स्टेमिना रखते हैं, उनका जो लीडर है कौन उसकी रैंकिंग काफ़ी अच्छी होती है। या जो है काफ़ी मेहनत करती है और अपने नोट्स भी बनाती है। चैंग उनकी उसकी एफर्ट्स को देख रहा होता है। या काफ़ी जो है आ, करती है और ये लोग ट्रेनिंग भी करते हैं। आ, कुछ दिन इनके ट्रेनिंग में गुजर जाते हैं। लाओ माओ लाओ के सब लोग जो हैं बिज़ी होते हैं मैचेस में ट्रेनिंग्स में उनकी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग ये लोग खेलते हैं और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस से खुद लोग खुद ये लोग जो हैं सेटिस्फाई होते हैं। देन हम देखते हैं कि याया और मिंग जो हैं गेम डिस्कस कर रहे होते हैं। फैटी इनको मेहनत करते हुए देख रहा होता है और कहता है कि हमारी टीम में एक और डेटा एनालिस्ट आ गया है। याया और मिंग जो है उसकी बात नहीं सुनते हैं और अपनी प्लानिंग स्टार्ट रखते हैं कि किस तरह से उनको गेम को लेकर चलना है। और फैटी कहता है कि भाई अब हमें एक और डाटा एनालिस्ट संभालना होगा, जिस पर रूही कहता है कि भाई हमें एक और बंदे को सैलरी नहीं देनी होगी, याया ये काम करेगी। फैटी कहता है तुम काफ़ी सुस्त हो गए हो, जब लू नया नया आया था वो भी बहुत मेहनत करता था, लेकिन अब देखो वो दूसरों के अकाउंट्स जो है वो बिल्कुल डमी है, वो दूसरों के अकाउंट्स पे खेलता है और उनके कॉइन्स जो है उसको लॉस्ट करता है, जिस पर लू जो है उसको अच्छी खासी सुना देता है। खैर देन हम देखते हैं कि वहाँ पर चैंग आता है और वो कॉल पर बिजी होता है। वो किसी को कह रहा है कि ठीक है मैं आपको वहाँ पर मिलूँगा, और वो अपनी गाड़ी की चाबियाँ ढूंढ रहा होता है, जिसे लू बड़े आराम से कह देता है कि भाई मुझे क्या पता, जबकि उसे पता होता है।
देन यायो उसे पूछती है कि आप कहाँ जा रहे हैं? और चैंग कहता है कि मैं किसी से मिलने के लिए जा रहा हूँ। यायो उठकर पास आ जाती है और वो कहता है कि मेरी मॉम ने एक लड़की को बाहर बुलाया है तो मुझे उसे वापस छोड़ना है। और यायो से पूछती है कौन सी लड़की? इसके इन सवालों पर सभी देखते हैं और वो कहती है आप ब्लाइंड डेट पर जा रहे हैं, जिस पर वो कहता है कौन सी ब्लाइंड डेट? देन वो नोटिस करता है कि यायो नंगे पाँव ही खड़ी है, जिस पर उसे और गुस्सा आ जाता है क्योंकि उसने मना किया होता है उसको घर में यूं ही घूमने से। वो उसका जूता लाता है और उसको देता है और इतना केयरिंग एटीट्यूड है, उसे कहता है कि भाई जूता पहनो क्योंकि नेक्स्ट टाइम अगर तुम दर्द से चिल्ला भी रही हो मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगा। लो इस सिचुएशन को कैमरा में कैद कर लेता है, जिस पर चैंग जो है इस पर उसे कुछ भी नहीं कहता है। और सब लोग काफ़ी शौक होते हैं कि चैंग इतना केयरिंग क्यों हो रहा है याया के लिए। बट अब मिंग याया को बता रहा होता है स्ट्रैटेजीज, लेकिन उसका ध्यान होता है जाते हुए चैंग की तरफ। वो बाहर जा रहा होता है। मिंग जो है ऐसे कहते हैं यहाँ पर अटेंशन दो, हमें यहाँ पर काम करने की ज़रूरत है, बट उसकी अटेंशन नहीं होती है। यहाँ हम देखते हैं कि चैंग जो है वो रेस्टोरेंट आ गया है और वो ढूंढता है उस लड़की को और वहाँ एक्चुअली में बहुत प्रेटी प्यारी सी लड़की बैठी होती है, उसका वेट कर रही होती है। चैंग जाकर उसे बुलाता है और वो चैंग को देखती है और एक बार तो देखती ही रहती है क्योंकि उसे वो बहुत ही अच्छा लगता है। देन वो ख़ुद को इंट्रोड्यूस करवाती है कि आ, मैं जो हूँ मेरा नाम सोलू है और अपनी पूरी इंडस्ट्री और वो सब कुछ जो भी उसका बायोडाटा है उसको इंट्रोड्यूस करवाती है। चैंग उसे कहता है कि मेरी मदद मदर ने कहा है कि आपको घर छोड़ दूँ। वो उसे कॉफ़ी के लिए पूछती है, जिसके लिए चैंग मना कर देता है और कहता है कि मुझे जल्दी है तो आप प्लीज़ जल्दी करें, मैं आपको छोड़ दूँ। वो उसे कहती है कि आप मेरा थोड़ा वेट करें, मैं ज़रा रेस्ट रूम यूज़ करके आई। चैंग वहाँ वेट कर रहा होता है और वो अपनी मदर को कॉल करके साथ साथ मेकअप कर रही होती है और बता रही होती है कि लूसी चैंग जो है ओरिजिनली यहाँ पर है, बहुत ज़बरदस्त है, बट मुझे कोई ख़ास उम्मीद नहीं है उसके एटीट्यूड को देखकर। यहाँ हम देखिए चैंग वेट कर रहा है, उसको मैसेज आता है या या का, वो उसे पूछती है कि आप ब्लाइंड डेट पर हैं, जिस पर वो बताता है हाँ, और वो उसे पूछती है आप कहाँ हैं। चैंग उसे अपनी सिचुएशन बताता है और याया कहती है कि ब्लाइंड डेट के लिए इतनी दूर चले गए, वाह, ये एक्चुअली में उसका तंज होता है। खैर वो बताती है कि ये जगह दूर है लेकिन मुझे पता है कहाँ है, और उसे बताती है कि वहाँ करीब ही एक लोकल शॉप है, वहाँ पर कुछ खाने की चीज़ मिलती है जो बहुत ज़बरदस्त है, तो किसी भी लड़की का दिल आप जीत सकते हैं। वो उसे कहते हैं तुम्हें खाने के सिवा कुछ आता भी है। इतनी ही देर में वो लड़की वापस आ जाती है और उसे कहते हैं तुम फिफ्टीन मिनट्स लगा कर आई हो, क्या तुम्हारा पेट ख़राब था? जिस पर वो उसे बताती है कि नहीं, मैं अपना मेकअप टचअप करने गई थी। देन वो दोनों रेस्टोरेंट से आ जाते हैं। हम देखते हैं लड़की जो है काफ़ी बात करने की कोशिश करती है लेकिन चैंग उसे कोई भी ख़ास उम्मीदें नहीं देता है। देन वो उसे कहता है कि क्या तुम वो खाओगी जिस शॉप के बारे में याया ने बताया होता है, और वो देखती है उस तरफ, वो एक छोटी सी शॉप होती है और काफ़ी ऑयली खाना होता है वहाँ पर, जिस पर वो कहती है कि मुझे ये नहीं खाना, ये कितना अनहाइजेनिक है। लेकिन चैंग उसकी बात नहीं सुनता है और वहाँ पर चला जाता है और एक ऑर्डर कर देता है पैकिंग के लिए। वहाँ पर उसके काफ़ी फैंस भी होते हैं जो काफ़ी इम्प्रेस हो रहे होते हैं और वो उसे कहती है कि तुम ये खाते हो, और वो कहता है कि मैं ये अपने पेट के लिए ले रहा हूँ। तो वो कहती है आपका पेट भी है क्या, वो एक डॉग है? और देन चैंग उसे कहता है नहीं, वो रैबिट है। देन वो लड़की कहती है कि एक रैबिट इतना ऑयली खाना खाता है, जिस पर वो कहता है कि वो एक गार्बेज कैन है, वो कुछ भी खा सकती है। चैंग एक्चुअली में यायो के लिए ले रहा था और उसी को कहता है। देन हम देखते हैं कि बारिश होने लग जाती है और वो उसे कहता है कि मेरा वेट करो, मैं गाड़ी लेकर आता हूँ। चैंग वहाँ से चला जाता है और वो वहाँ पर काफ़ी खुश हो रही होती है लोगों की अटेंशन को पाकर। काफ़ी लोग जो हैं चैंग की तारीफ़ कर रहे होते हैं, ऑब्वियसली उसके फैंस भी हैं। देन वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। गाड़ी में जो है वो लड़की आ, कहती है कि आपसे बात कर कर अच्छा लगा और उसे कॉफ़ी के लिए पूछती है, जिसे चैंग मना कर देता है और कहता है कि मेरे मैचेस हैं। वो लड़की मज़ीद बात करने की कोशिश करती है, बट चैंग जो है उसे क्लियर कर देता है कि आप बहुत अच्छी हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हम दोनों साथ चल सकते हैं। मेरी गर्लफ्रेंड मेरा करियर ही है और मुझे उसी के साथ रहना है। तो मुझे बताओ आप कहाँ रहती हो, मैं आपको ड्रॉप करके यहाँ से चला जाऊँगा सिंपली। देन हम देखते हैं यहाँ पर बेस कैंप में यायो को भी सुकून नहीं आ रहा है। के उसे कहते हैं तुम एक ही वीडियो बार बार क्यों देख रही हो, जिस पर वो गड़बड़ा जाती है और कहती है कि मैं डिटेल्स चेक कर रही हूँ, जबकि उसका ध्यान ही नहीं होता है। यायो कहती है कि मुझे टेंशन हो रही है, बारिश हो रही है, क्या चैंग अम्ब्रेला लेकर गया है? जिस पर लू जो है कहता है वो डेट पर गया है, हमें बहुत जल्द भाभी मिलने वाली है। याया को गुस्सा आ जाता है और कहती है मैं थक गई हूँ और मैं जा रही हूँ। लू कहता है इसको क्या हुआ, और के हंसकर कहता है खुद ही गैस कर लो इसे क्या हुआ है। वेल हवा में कौन सी खुशबू फैल रही है, ये तो सबको महसूस हो रही है। ये खट्टी मीठी नोकझोंक कुछ तो रंग लेकर ज़रूर आएगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.